हम कैसे माने कि अन्याय नहीं होगा? भाई जाहिर सी बात है, जब आप, आप ये सिद्ध हो गया कि इस परीक्षा में धांधली हुई है, जो कि वो खुद मान लिए, वो खुद कह रहे हैं कि हाँ इस परीक्षा में धांधली हुई है। अगर धांधली हुई है तो पूरी जांच परीक्षा की क्यों नहीं हो रही है? अब 118 पकड़े गए तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी धांधली हुई है, तब 118 पकड़े गए हैं।
सर, ज़मीर जवाब नहीं देता। जिस बच्चे को हमने रात दिन पढ़ाया हो और उसने अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए एक छोटे से कमरे में रात दिन मेहनत की हो, जब उसके सपने कहीं एक कह सकते हैं कि पैसे के दम पर एक गलत तरीके से बलि चढ़ रहे हो, तो भला एक गुरु अपने कमरे में कैसे सो सकता है, कैसे खा सकता है और कैसे अगले दिन पढ़ा सकता है।
इसमें अधिकारी से लेके और मंत्री तक इसमें सारे लोग लिप्त हैं।
बीते कई दिनों से उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश पुलिस के सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा को लेकर हंगामा खड़ा हुआ है। 9534 पदों पर हुई इस भर्ती परीक्षा में अब तक 118 मुन्ना भाई गिरफ्तार किए जा चुके हैं। सॉल्वर गैंग ने स्क्रीन शेयरिंग के जरिए जिन सवालों को बड़े से बड़े मेधावी छात्र 150 से अधिक नहीं कर सकते थे, उनको इन सॉल्वर गैंग के जरिए 155 सवाल महज आधा घंटे में हल कर दिए गए और इसके बाद अब गिरफ्तारियों का दौर शुरू हुआ है। लेकिन इस भर्ती परीक्षा में एक दूसरा पहलू भी है। ये दूसरा पहलू मेरे पीछे है। ये आज तैंतीसवां दिन है। तैंतीसवें दिन से लगातार ये वो नौजवान हैं जो इस भर्ती परीक्षा पर सवाल खड़े कर रहे हैं, जिनकी मांग है कि इस मामले में निष्पक्ष जांच की जाए। सवाल इस परीक्षा को कराने वाली एजेंसी पर, सवाल इस परीक्षा को कराने वाले उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड पर खड़े हो रहे हैं कि आखिर लाखों नौजवानों ने इस सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में जो सपने देखे थे, लिखित परीक्षा में बैठे थे, उसमें इतनी बड़ी गड़बड़ी कैसे हो गई, इनके सपनों को तोड़ दिया गया। इन्हीं बच्चों से बात करेंगे कि ये लोग बैठे हैं, 33 दिन हो गए आप लोगों को, कहाँ से आए हैं, क्या नाम है?
सर मेरा नाम शुभम तिवारी, मैं प्रतापगढ़ से आया हूँ।
तुम कहाँ से आए?
अ, मैं नित्यानंद सौरभ और मैं मऊ से रहने वाला हूँ। मऊ।
आप कहाँ से भैया?
मेरा नाम रंगनाथ मिश्रा है, मैं सुल्तानपुर से हूँ।
आप कहाँ से हैं?
मैं देवरिया से आई हूँ।
मैं गोंडा से। सर बलिया जिला।
बलिया, सुल्तानपुर, गोंडा, मतलब पूरा उत्तर प्रदेश यहाँ बैठा है। अच्छा, अब बताओ समस्या क्या है, क्यों 33 दिन से इस कड़ी धूप में जब लोग घर से बाहर नहीं निकलते आप यहाँ पे बैठे हैं?
जी हम बताना चाहेंगे कि ये हम लोग जो यूपीएसआई परीक्षा दिए थे, ठीक है, परीक्षा का जो रिजल्ट आया है उससे हम लोग असंतुष्ट हैं। असंतुष्ट इसलिए हैं कि इस परीक्षा में बहुत बड़ी धांधली हुई है। धांधली हुई है ये तो अब भर्ती बोर्ड ने भी मान लिया, भर्ती बोर्ड ने भी दिखा दिया कि धांधली हुई है, ठीक है। जो चीज़ नहीं वहाँ पे ले जाना चाहिए था, मना था, किसी भी तरीके से बैन था, वो भी अनुचित साधनों का प्रयोग करके भर्ती बोर्ड ने साफ दिखा दिया कि बच्चे वहाँ अनुचित साधनों का प्रयोग किए हैं। भर्ती बोर्ड ने कुछ पकड़ा भी है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि जब जाहिर सी बात है कि एक धांधली कर सकता है तो हज़ार क्यों नहीं कर सकते हैं, पाँच हज़ार क्यों नहीं कर सकते हैं? मतलब ये
संभावनाओं पे नहीं, कोई ठोस कारण क्यों?
हाँ है है, क्योंकि हम बता तो रहे हैं, हमारे पास ऐसे एविडेंस हैं कि जो हम दिखाएंगे तो आपको यकीन हो जाएगा, आपको यकीन हो जाएगा। ये देखिए, ये लैपटॉप पे पेपर चल रहा है, ये गाड़ी में बैठ के पेपर दे रहा है, ठीक। अगर एक बच्चा गाड़ी में बैठ के पेपर दे सकता है, ठीक है, अगर ये हाँ ये लैपटॉप है, आप खुद देख लीजिए, ठीक है, ये स्क्रीन स्क्रीन शेयर के माध्यम से पेपर दे रहा है, ठीक है, ये है।
लैपटॉप है ये ऊपर,
और हम लोग का पेपर जो हुआ है वो बाकायदा लैब में हुआ है, बाकायदा सिस्टम पे हुआ है, ठीक है, किसी का लैपटॉप, लेकिन ये बच्चा लैपटॉप में पेपर दे रहा है, लैपटॉप पे, और गाड़ी में बैठ के पेपर दे रहा है।
ये सेलेक्ट हुआ क्या?
जी, ये सिलेक्ट है, ठीक है, इसका सूची में नाम आया है, और ये देखिए इसका सूची में नाम आया है, ये इसका रोल नंबर है पासिंग लिस्ट में, ठीक है। और हम लोगों ने इसका इसको हाईलाइट किया, हम लोगों ने इसको उठाया, हाँ ये पकड़ा गया, ठीक है।
तो ये अभी क्या मतलब पकड़ा गया कि नहीं?
हम लेकिन हम लोगों ने उठाने के बाद तो हम लोग जाहिर सी बात है कि एक एक को कैसे पकड़वाएंगे, एक एक को कैसे उठवाएंगे। और एक बंदा अगर आप, जाहिर सी बात है कि एक बंदा
ये कैसे गड़बड़ी हो गई, क्या लगता है कि कहाँ से? क्योंकि इसमें तो कहा गया कि एजेंसी भी इन्वॉल्व है और मतलब बहुत स्मार्ट और हाईटेक तरीके से परीक्षा हुई, ऑनलाइन परीक्षा हुई, फिर कहाँ गड़बड़ी हो गई?
सर गड़बड़ी तो ये शुरू से थी, जब से एग्ज़ाम शुरू हुआ था उस टाइम से गड़बड़ी थी। उस टाइम सर पहले तो सॉल्वर गैंग पकड़े जाते एग्ज़ाम के टाइम ही, उसका जब ये डी वी पी एस टी हुआ था तो उसमें पता चला कि जो बच्चे हैं वी एन सी ऐप के थ्रू जो है स्क्रीन शेयर कर रहे थे और आप सेंटर में आप बैठे हैं और आपकी जगह आपका जो स्क्रीन है वो बाहर है, कोई सॉल्व कर रहा है पेपर। तो अभी बात ये पता चल जा रही है कि एक मिनट में जो है साठ क्वेश्चन हो जा रहे हैं, मतलब साठ सेकंड में साठ क्वेश्चन ऐसे ऐसे पकड़े जा रहे हैं, धांधली पकड़ी जा रही है। और उसके बाद दूसरी बात तो ये है कि जब से हम लोग धरना कर रहे हैं उसके बाद से ये प्रक्रिया स्टार्ट हुई है पकड़ने की। उससे पहले पच्चीस तारीख से D V P S T start हुआ था, अब जाके सात मई से जब बच्चे पकड़े जा रहे हैं, इतने दिनों के बीच जो है लगभग चौदह हज़ार बच्चे जो है D V P S T उनका हो चुका, तो उनमें से कोई बच्चा नहीं पकड़ा गया।
नहीं, उसमें हमारी जो भर्ती बोर्ड के अधिकारियों से बात हुई तो उन्होंने कहा है कि करीब ढाई सौ से तीन सौ ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनको उन्होंने चिन्हित किया, इनकी लॉग जो होती है कंप्यूटर, हाँ है तो सी आर एल, तो उसके जरिए वो पता कर रहे हैं। ऐसे जिनके डी वी पी एस टी हो भी गई है तो उनको उनके कंसर्निंग जिले में भी पकड़वाया जा रहा है, ये अधिकारियों का कहना है। लेकिन सवाल इस बात का है हमारा कि ये परीक्षा कराने में ही गड़बड़ी, क्या एजेंसी पर शक है, क्या है, वही क्यों ऐसा क्यों?
ये, ये हम बताना चाहेंगे कि जो हमारी परीक्षा कराई है, ठीक है, N S E I T, ठीक है, ये हम आपको दिखाएंगे, ठीक है, कि ये देख लीजिए, इस पे साफ साफ टर्मिनेट किया गया है और इसको परीक्षा कराने के लिए मना किया गया है। ऑलरेडी ये पता है, ये एमपी, बिहार, उत्तराखंड जैसे राज्यों में ऑलरेडी ये बैन है, ये परीक्षा नहीं करा सकते, ब्लैक लिस्टेड है, ठीक है।
ब्लैक लिस्टेड है।
तो और यूपी में, यूपी में 2017 का जो यूपीएसआई की परीक्षा कराई थी वो एजेंसी यही कराई थी, ठीक है, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सोलह की वैकेंसी सत्रह में परीक्षा हुई, तो उसमें भी गड़बड़ी पाई गई थी। तो ये परीक्षा रद्द करके दूसरे कंपनी के द्वारा परीक्षा फिर दिसंबर में कराया, दिसंबर 2017 में परीक्षा कराई गई थी, वो संपन्न हुई थी। तो ऑलरेडी यूपी में भी इसका रिकॉर्ड यही रहा है। उसके बाद भी इसी एजेंसी को टेंडर देके और हमारे लोग की परीक्षा कराई जा रही है। ये देखिए N S E I T के खिलाफ ये लिखिए एम पी, ठीक है,
अभी हाल ही में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने जो है इस पर साढ़े तीन करोड़ का जो है पेनाल्टी लगाया है एजेंसी पे, एन एस ई I T पे ही।
इसी एजेंसी पर,
जी।
व्यापम घोटाले में।
व्यापम घोटाले में। सवाल यहाँ उस एजेंसी के ऊपर खड़ा हो रहा है जिसने ये परीक्षा कराई है। हमारे साथ सब इंस्पेक्टर की भर्ती परीक्षा में बड़े पैमाने पर लड़कियों ने भी परीक्षा दी थी और एक और तथ्य है कि सॉल्वर गैंग में लड़कियां भी पकड़ी गई हैं। पहली चीज, क्या लग रहा है कहाँ गड़बड़ी हो गई? आपके सपने कितने दिन की मेहनत थी, कितनी परेशानी, कितने तीस दिन से आप लोग यहाँ धरना दे रहे हैं?
सर मेहनत तो हम लोगों ने बहुत दिन से किया था और बहुत उम्मीद भी लगाई थी। इसमें गड़बड़ी ये हुई है कि पहले ही कोर्ट का ये आदेश है कि जिस मतलब एजेंसी को टेंडर दिया जाए पहले उसके पीछे का उसका रिकॉर्ड देख लिया जाए को क्या भर्ती निष्पक्षता से कराती है। बात यही आके उठती है कि जब वो भर्ती पहले ही ब्लैक लिस्टेड थी, व्यापम घोटाले में लिप्त पकड़ी गई है, उस पर बैन कर दिया गया है, तीन साढ़े तीन करोड़ का एमपी हाई कोर्ट द्वारा जुर्माना लगाया गया है, तो फिर ऐसे क्यों मतलब ऐसे एजेंसी को भर्ती टेंडर क्यों दे दिया गया है? तो वहाँ तो जायज़ बात है कि मतलब गड़बड़ी तो होगी और पेपर के समय ही इतने पकड़े जा रहे थे, उसके बाद भी सरकार ने इस चीज़ को नहीं माना, गलत बोला कि गलत है। ट्विटर कैंप चलाने के बावजूद दो दो तीन तीन मिलियन ट्वीट करने के बावजूद भी भ्रामक जानकारी कह देता है। लेकिन ये चीज़ कहना चाहेंगे अब ये जो पकड़े जा रहे हैं हम लोगों के कहने के बावजूद पकड़े जा रहे हैं।
ट्विटर से दशा और दिशा नहीं बदलती है, ट्विटर से आप जानकारी दे सकते हैं, बस वही एक है। आप कहाँ से आए?
सर मैं सुल्तानपुर से आया हूँ, रंगनाथ।
क्या नाम है? रंगनाथ जी, आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ये लेकर के उस पर एक तरीके से विरोध करके बैठे हुए हैं, क्यों ऐसी वजह है और कितने दिनों से तैयारी कर रहे थे और कहाँ गड़बड़ी लग रहा है कि सिर्फ ये सॉल्वर गैंग की करतूत है या बड़े लोग इसमें शामिल हैं?
इसमें देखिए सर ऐसा है कि इसमें अधिकारी से लेके और मंत्री तक इसमें सारे लोग लिप्त हैं। चूँकि इसलिए मैं कहता हूँ, आप सोचिए एक छोटी सी परीक्षा होती है और यूपीएसआई में भी जो परीक्षा हुई थी उसमें आपके हाथों में कानों में जो भी पहना था सब कुछ निकलवा दिया गया था। अगर वहाँ का जो क्षेत्राधिकारी है वो नहीं लिप्त है, एग्जामिनेशन सेंटर वाला अगर वो नहीं लिप्त है, तो गड़बड़ी फिर कहाँ से हो सकती है? हम लोगों की घड़ी, हम लोगों के पेन, खुद के पेन जो है बाहर रखवा लिए जाते हैं और वहाँ पे जो परीक्षाएं दे मतलब जो गड़बड़ी किए हैं उनकी स्क्रीन शेयरिंग हो रही, कारों में बैठ के दे रहे हैं, खेतों में बैठ के दे रहे हैं, उसकी फ़ोटो वायरल हो रही।
आप लोगों से बात हो रही थी तो आप लोग एक बात कह रहे थे कि कुछ जगहों पर ऐसे भी उदाहरण मिले कि एक अलग से लेन बनाई गई, लोकल एरिया नेटवर्क एक अलग से बनाया गया, वो क्या मामला था, कहाँ का मामला था?
है?
ये सर आगरा का था, कृष्णा इन्फोटेक नाम है सेंटर का।
हाँ। हाँ।
वहाँ पे ये मतलब सुनने में आया था कि जो है एक अलग से केबल डाली गई जिससे सारे कंप्यूटर कनेक्ट किए गए और उस, उसका सारा कमांड एंड कंट्रोल एक जगह रखा गया। अब चौवन शिफ्ट में पेपर हुआ था, पता नहीं कितने लोगों को उन, उन लोगों ने कराया है। जाहिर सी बात है एक दो लोगों के लिए केबल तो बिछाई नहीं जाएगी। बड़े पैमाने पर धांधली करने के लिए यह सिस्टम किया गया ताकि आसानी से ये इस, इस घोटाले को अंजाम दिया जा सके। इसलिए हम माननीय मुख्यमंत्री जी से यही कहना चाहेंगे, ये 9534 वैकेंसी भ्रष्टाचार का नंगा नाच है। इस पे इसकी एसआईटी जांच कराकर गहन तरीके से जांच कराई जाए और उसके बाद निष्पक्ष तरीके से इस भर्ती को पूरा किया जाए।
अच्छा, आप इन बच्चों को पढ़ाते हैं, इन बच्चों को, ये जो बच्चे प्रदर्शन कर रहे हैं, इन बच्चों की सब इंस्पेक्टर की परीक्षा जिस टीचर ने करवाई वो टीचर भी धरने बैठे हैं। क्या नाम है आपका सर?
सर ये सब बजी, सभी बच्चे मुझे केजीएफ सर के नाम से जानते हैं।
अच्छा, केजीएफ। अच्छा, वो आप उस टाइप का लुक रखे हैं, हैं क्या? वैसे नाम कुछ और होगा ना?
वैसे नाम सुमित है, मगर ये लोग सभी केजीएफ सर के नाम से जानते हैं।
अरे आप सुमित हैं, तो ये बताइए कि आप भी धरने बैठ गए क्यों?
हाँ
आपका तो धंधा पानी चल ही रहा होगा, दूसरे बच्चे आएंगे।
सर, जमीर जवाब नहीं देता। जिस बच्चे को हमने रात दिन पढ़ाया हो और उसने अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए एक छोटे से कमरे में रात दिन मेहनत की हो, जब उसके सपने कहीं एक कह सकते हैं कि पैसे के दम पर एक गलत तरीके से बलि चढ़ रहे हो, तो भला एक गुरु अपने कमरे में कैसे सो सकता है, कैसे खा सकता है और कैसे अगले दिन पढ़ा सकता है? मैं तो पढ़ा नहीं सकता।
कोचिंग कोचिंग कहाँ चला रहे थे आप?
मैं ऑनलाइन पढ़ाता हूँ सर।
कहाँ पे?
मैं ऑनलाइन यूट्यूब पे।
नहीं तो मतलब यूट्यूब पे तो उसका कुछ सब्सक्रिप्शन, कुछ चार्जेस लेते हैं? फ्री ऑफ कॉस्ट, सब फ्री ऑफ कॉस्ट, बड़ी बात है।
नहीं नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट। हाँ।
अच्छा, अब आप लोग आगे की लड़ाई कैसे लड़ेंगे? हाईकोर्ट जाएंगे, क्या करेंगे, कैसे लड़ाई लड़ रहे हैं?
हाँ बिल्कुल जाएंगे, ठीक है। हम यहाँ धरने पे धरने पे बैठे हैं, धरने से अगर आवाज़ नहीं जाएगी तो हम निश्चित माननीय न्यायालय का शरण लेंगे, वहाँ पे भी जाएंगे। हर जगह जहाँ भी हमको लगेगा कि हाँ मेरी आवाज़ यहाँ सुन यहाँ से उठ सकती है, ठीक है, हम वो भी कदम उठाएंगे। जहाँ भी हमको ज़रूरत पड़ेगी वहाँ जाएंगे। बाकी हम एक चीज़ और आपको बताना चाहेंगे कि एक गोरखपुर में श्री श्री सिद्ध विनायक ऑनलाइन सेंटर है, जहाँ पर हम लोग की परीक्षा हुई थी। तेईस नवंबर को इसको बैन कर दिया जाता है एस टी एफ के द्वारा। तेईस नवंबर, बारह नवंबर को हम लोग का पेपर स्टार्ट होता है, तेईस नवंबर को एस टी एफ के द्वारा इसको बैन कर दिया जाता है कि अब यहाँ बची हुई परीक्षाएं यहाँ नहीं होंगी। उसके बाद भी लगातार वहाँ परीक्षा कराई जाती हैं।
कौन सा सेंटर था?
श्री सिद्ध विनायक, श्री सिद्ध विनायक ऑनलाइन सेंटर गोरखपुर।
अच्छा,
जी, तेईस तारीख को एस टी एफ के द्वारा वहाँ बैन कर दिया जाता है कि बची हुई परीक्षाएं आगे नहीं होंगी।
क्यों वहां से कोई पकड़े गए थे?
जी, वहाँ पे लगातार बच्चे पकड़े जा रहे थे और वहाँ पे सेंटर की मिली भगत थी, तो एस टी एफ के द्वारा बैन किया जाता है, लोकल पुलिस के द्वारा फिर वहाँ पे खुलवा दिया जाता है कि गोरखपुर का मामला।
गोरखपुर का मामला है। गोरखपुर में कौन सा थाना?
सर थाना तो नहीं पता, सेंटर का पता ना जी। अब मैं
किधर पे है ये सेंटर? गोरखपुर में कोई एरिया?
Shri Siddh Vinayak online centre Gorakhpur. जी जी
वहाँ पे ये। बहरहाल अब आप लोग हाई कोर्ट जाएंगे। अच्छा, इस गर्मी में कैसे खाना पीना मैनेज हो रहा है? क्या आप लोग तो बाहर से हैं, कोई प्रतापगढ़ से, कोई गोंडा से, कोई बहराइच से, कोई इधर से, तो कैसे क्या हो रहा है ये खर्चा पानी, मतलब कैसे आपस में शेयरिंग हो रही है, ये कैसे हो रहा है?
जी जी।
बस बस किसी तरीके से अगर हम लोग भूख लगी खीरा खा लिए, केला खा लिए, पानी पी लिए, ऐसे ही करके, ठीक है। पूरा खाना थोड़ी खा पाते हैं। किसी कल रात, कल रात नहीं, पता नहीं कितनी रात भूखे सोए हैं, क्योंकि आज सर तैंतीस दिन हो गए, एक रात नहीं, पता नहीं कितनी रात भूखे सोए हैं, पता नहीं कितनी रात बिना जगह के सोए हैं, पता नहीं कितनी रात फुटपाथ पे सोए हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। और अभी तक तो कोई नहीं सुना है। आगे आवाज़ मेरी, मेरी अगर कोई और सुनता है तो उसके लिए उसको उसका शुक्रगुजार रहूँगा।
आप लोगों ने कहीं पे अपनी बात रखी, किस किस से मिले और क्या भर्ती बोर्ड के अधिकारियों से आप मिले, किस किस से मिले और क्या बोला उन्होंने?
जी, हम लोग ने पहले जनता दरबार गए, वहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री से मुलाकात नहीं हो पाई। जिस भी अधिकारी से मुलाकात हुई हमने उनको ज्ञापन दिया, वो बोले ठीक है इस पर कार्रवाई होगी, ठीक है, लेकिन हमें नहीं लगता कि कोई कार्रवाई हुई। उसके बाद हम लोग दो बार माननीय उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी से स्वयं मिल चुके हैं, ठीक है, स्वयं ज्ञापन दे चुके हैं दो बार। उन्होंने उन्होंने बोला कि हाँ इस पर कार्रवाई होगी, निश्चिंत रहो, इस पर हम कार्रवाई करेंगे, लेकिन नहीं, ठीक है।
भर्ती बोर्ड के अधिकारियों
उसके बाद हाँ हम लोग भर्ती बोर्ड के अधिकारी से भी मिले, दो बार मिल चुके, ठीक। एक बार हम लोग खुद वहाँ पे गए, एक बार बुलावा आया, दोनों बार गए, ज्ञापन दिए, वहाँ पे भी हम लोग को पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं कर पाए वो लोग।
क्या कह रहे हैं?
वो यही चीज़ कह रहे हैं कि जिस तरीके से हम पकड़ रहे हैं इसी तरीके से पकड़ते रहेंगे और आप लोगों के साथ अन्याय नहीं होगा। हम कैसे माने कि अन्याय नहीं होगा? भाई जाहिर सी बात है, जब आप, आप ये सिद्ध हो गया कि इस परीक्षा में धांधली हुई है, जो कि वो खुद मान लिए, वो खुद कह रहे हैं कि हाँ इस परीक्षा में धांधली हुई है। अगर धांधली हुई है तो पूरी जांच परीक्षा की क्यों नहीं हो रही है? भाई जाहिर सी बात आप जांच करा दीजिए, ठीक है। एक दो को पड़ा पकड़ के, तीन चार को पकड़ के आप क्या दिखा रहे हो?
118 तो पकड़े गए,
हाँ तो वही तो कहना ना, अब 118 पकड़े गए तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी धांधली हुई है, तब 118 पकड़े गए हैं, है ना। तो 118 पकड़े गए, छोटा है वो, छो, छोटे स्तर पे धांधली नहीं हुई, ये सिद्ध करता है। और 118 पकड़े गए तो हज़ार दो हज़ार और भी पकड़े जाएंगे, जांच होगी तो।
जांच होगी तो और भी पकड़े जाएंगे। अपने हक के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए ये नौजवान बीते 33 दिनों से इस खुले आसमान के नीचे बैठे हुए हैं। उम्मीद है कि शायद कोई इनकी फरियाद सुन ले, कोई इनके सपनों को पूरा कर दे। कैमरा पर्सन रोहित के साथ संतोष कुमार, UP Tak.